हाँ जी शर्मा साहब, वो रीडिंग नोट कर रहा हूँ, आपका भी चेक करना है। एक तो सरकार ने इतनी ऊपर ऊपर मीटर लगाया है, कहीं मैं चमक ना जाऊं इसके साथ, डर भी लगता है। कोहली साहब, मैं अच्छे दिन ढूंढ रहा हूँ, यहाँ खड़े होकर कहाँ तक पहुंचे हैं अच्छे दिन, मैं वो देख रहा हूँ। हाँ बिल्लू शराबी।
भट्ट साहब, तुस इत्थै केह् करा दे ओ?
ओ यार, मैं कोहली साहब आए थे, महंगाई की बात हो रही है कि महंगाई बड़ी हो गई है, बड़े बड़े बिल आ रहे हैं, हैं?
महंगाई आशीष भैया को एह् जेह्ड़े भट्ट साहब न एकदम स्हेई आखा दे न, हैं? महंगाई ते होई गेदी ऐ। तुस मीटर दी रीडिंग छड्डी ओड़ो, मेरे पौवा दा रेट चेक करो। मेरे पौवा दा रेट दिक्खो केह् ऐ, एह्दे कोला बद्ध पैसे लेई जंदे न मेरे कोला यार।
यार, बोलते हैं कि रात को मारते हैं स्टाकी और सवेरे उठते हैं, पता ही नहीं है कि बिजली रात को है या नहीं है।
बिल्लू जी, चलो शराब की बात तो हुई, आपका भी मीटर डिजिटल लग गया ये प्रीपेड?
मीटर डिजिटल मी किश नहीं पता, राती स्टाकी लगदी ऐ, सवेरे नींदर खुलदी ऐ। डिजिटल कदूं आए दा मी नहीं पता जी, मी नहीं पता जी। एह् साढ़ी इ'यो बिजली ऐ, इ'यो बिजली ऐ जी।
ठीक है।
मैं इन्ना आखना चाह्न्नां, रेट घट्ट करो, जेह्ड़ा रेट ऐ ओह्दे रेट च सानूं शराब दी बोतल फड़ाओ, बद्ध रेट च कैह्ली दिंदे ओ यार? हैं, पैसे बड़ी मुश्कल आंदे न भ्रावा, एह् साढ़ी स्टाकी ऐ, एह् निं लग्गी ना ते नींदर निं आंदी ऐ।
शराबी की बददुआ लगेगी, ये बोलना चाहते हैं कि शराबी की बददुआ लगेगी। मामी की कसम चौबीस घंटे तो छोड़ो, दो तीन घंटे, कुछ ऐसी भी जगहें हैं जहां पर दो तीन घंटे पूरे दिन में आती है और उनके उधर भी स्मार्ट मीटर लगे हुए हैं। हाँ जी शर्मा साहब, वो रीडिंग नोट कर रहा हूँ, आपका भी चेक करना है। एक तो सरकार ने इतनी ऊपर ऊपर मीटर लगाया है, कहीं मैं चमक ना जाऊं इसके साथ, डर भी लगता है। अच्छा
ये भट्ट साहब, आज ये क्या आज सीढ़ी लगा के क्या कर रहे हैं आप ये खंबे के पास? करंट वगैरह ना लग जाए आपको, क्या कर रहे हैं आप?
कोहली साहब, मैं अच्छे दिन ढूंढ रहा हूँ, यहाँ खड़े होकर कहाँ तक पहुंचे हैं अच्छे दिन, मैं वो देख रहा हूँ। कोहली साहब देख नहीं रहे, मीटर की रीडिंग नोट कर रहा हूँ।
तो वो आपको रीडिंग नोट करने के लिए ऊपर क्यों चढ़ना पड़ रहा है?
कोहली साहब, ये जो स्मार्ट मीटर है ना, ये इतने स्मार्ट है, खंबे के इतने ऊपर ऊपर लगा दिए कि आम आदमी जा ही नहीं सकता। पुराने वाले मीटर ठीक थे, नीचे लगे हुए थे, ठीक है।
नीचे लगे होते थे ना?
अब मेरे को ढूंढना पड़ रहा है ऊपर जाकर चढ़कर। और आपको पता है आजकल प्रीपेड स्मार्ट मीटर आ गए हैं। मैं एक मिनट पहले नीचे आ जाता हूँ।
तो ये तो फ़ोन पे भी आती है ना रीडिंग, आपके फ़ोन पे नहीं आती रीडिंग?
कोहली साहब देखिए, स्मार्ट सिटी के नाम पर इन्होंने हमें स्मार्ट मीटर दे दिए और बिल के लिए स्मार्टफोन होने चाहिए। अब भट्ट साहब के बाद आईफोन भी नहीं है, आईफोन तो भट्ट साहब के पास बटन वाला फ़ोन है। अब इसमें कहाँ मैं ऑनलाइन, मेरे पास वो वाला फ़ोन है जिसके ऊपर वो सांप वाली गेम नहीं होती है, वो वाला फ़ोन है, उसमें मैं कहाँ पे अपनी बिल पे करूँ ऑनलाइन। और मैं वही कोहली साहब नोकिया के फ़ोन रखे हैं।
ग्यारह सौ नोकिया,
और आपको पता ही है कितनी महंगाई है। और Jammu Kashmir की जो मेजॉरिटी पॉपुलेशन है वो बीपीएल है, बिलो पॉवर्टी लाइन है और मिडिल क्लास फैमिली के लोग हैं जो आईफोन अफोर्ड नहीं कर सकते। आईफोन आईफोन आप समझ गए हैं मैं बार बार क्यों बोल रहा हूँ।
तो इतने बड़े बड़े बिल, अगर कुछ स्मार्ट हुआ है ना कोहली साहब, ये स्मार्ट मीटर लगने के बाद, तो वो स्मार्ट हुए हैं बिल इतने बड़े। पहले आते थे 400 500, ठीक है, एक आम आदमी भी दे सकता था, और अब चार चार पाँच पाँच हज़ार कोहली साहब, और ऊपर से ये स्मार्ट मीटर खंबे के इतनी ऊपर लगा दिए हैं कि मुश्किल हो जाता है ऊपर जाकर चेक करना। मेरे को तो डर लग रहा था कि करंट ना पड़ जाए, तो फिर मैंने अब मैं यहाँ से नीचे आ गया हूँ और ये वाली सीढ़ी से, और इस सीढ़ी से ना मुझे वो सांप सीढ़ी वाली जो हम गेम खेलते थे ना, जो 99 पे एक सांप होता था, वो जब लड़ता फिर ज़ीरो पर।
और सीधे फिर
हमारी डेवलपमेंट का भी यही हाल हो गया है, इतनी ज़बरदस्त डेवलपमेंट थी, उसके बाद अब ज़ीरो पे हमारी डेवलपमेंट आ गई है। जो सांप होता है 99 वाला, वो जम्मू वालों का हाल हो गया हुआ है।
अच्छा भट्ट साहब, तो आजकल तो कई लोग प्रोटेस्ट भी कर रहे हैं, आपके मोहल्ले में नहीं, आपने नहीं किया प्रोटेस्ट कोई? आप
भट्ट साहब ने भी काफ़ी प्रोटेस्ट किए, लेकिन प्रोटेस्ट उसके आगे किए जाते हैं जो सुनता है, यहाँ पे सुनने वाला ही कोई नहीं है। और हमारे जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो बाहर के आए हुए हैं, नुमाइंदा जो भी हैं यहाँ पर, तो उनको जम्मू वालों, Jammu Kashmir वालों की हालात नहीं पता। वो कितनी ऊपर से कोरोना की अभी महामारी आई थी। हम भट्ट साहब ये नहीं बोल रहा, हम Jammu Kashmir वाले ये नहीं बोलते कि हम बिल नहीं देना चाहते, हम बिल देंगे, पहले भी तो देते थे बिल, ये थोड़ी है कि बिल अब स्मार्ट हो गए हैं तब बोल रहे हैं कि बिल नहीं, हम बिल देना चाहते हैं, बिल देंगे, अगर कुछ कंज्यूम कर रहे हैं देंगे, लेकिन इतने बड़े बड़े बिल और एक गरीब इंसान किस तरीके से देगा? मिडिल क्लास फैमिली और बिल इतने बड़े बड़े कैसे देगा? आईफोन वाली जो स्टेटमेंट आप देते हैं, मैं आपको बता दूं कि हर बंदे के पास आईफोन नहीं है। Jammu Kashmir के लोग मेजॉरिटी जो है वो बड़े गरीब हैं, लेकिन ये सुनते नहीं हैं बात। अब क्या करना है कोहली साहब, टुच लग गया है, महंगाई जो है बहुत ज़्यादा हो चुकी है,
तो तो भट्ट साहब फिर रोज़ ऐसे ही करते हैं आप दिन में, रोज़ ऐसे ही?
चढ़ना पड़ता है इतने ऊपर, स्मार्ट मीटर लगाए हैं ये। हाँ बिल्लू शराबी।
भट्ट साहब, तुस इत्थै केह् करा दे ओ?
ओ यार मियाँ कोहली साहब आए थे, महंगाई की बात हो रही है कि महंगाई बड़ी हो गई है, बड़े बड़े बिल आ रहे हैं, हैं?
महंगाई आशीष भैया को एह् जेह्ड़े भट्ट साहब न एकदम स्हेई आखा दे न। हैं, महंगाई ते होई गेदी ऐ। तुस मीटर दी रीडिंग छड्डी ओड़ो, मेरे पौए दा रेट चेक करो। एह्दे पौआ दा रेट दिक्खो केह् ऐ, एह्दे कोला बद्ध पैसे लेई जंदे न मेरे कोला यार।
ओह यार, इसको अपने पौए की पड़ी है। नहीं वैसे इसका भी कहना सही है, जो ये पौआ है ना, ये मेरे को कल भी बोल रहा था कि कोहली साहब का फ़ोन करो, पौआ जो है महंगे रेट पर दे रहे हैं। अब आप देखिए, अगर डेवलपमेंट के नाम पर कुछ Jammu Kashmir वालों को मिला है ना, तो वो ये है ठेंगा, और जो कुछ मिल रहा है सब कुछ महंगा।
तो बिल्लू जी, अगर शराब महंगी मिल रही है तो मत पियो ना, छोड़ दो शराब पीना।
केह्ड़ी गल्लां करा दे ओ? एह् ऐ तमेआ, इसी लाइयै ते नींदर आंदी ऐ, रातीं लगदी ऐ ते सवेरे नींदर खु'लदी ऐ।
लोगों को बिजली से नींद आती है और इनको
वही ना, मैं आपको बताऊं, ये फिर हमारे एक्सपर्ट है ना, क्या करें, सरकार ने इतनी वाइन शॉप्स खोल दी हैं, दुर्भाग्य है हमारे Jammu Kashmir के लिए कि इतनी वाइन शॉप्स खोल दी हैं कि जनता को पता ही नहीं है कि उनके साथ क्या हो रहा है Jammu Kashmir में। सब नशे में है, युवा जो है नशे में है, नशे की ओर बढ़ रहा है। आपने और मैंने कितनी नशे के खिलाफ आवाज़ उठाई है कोहली साहब, ऊपर से हर जगह wine shop wine shop wine shop खोली जा रहे हैं, तो इनके साथ तो यही होना है। ये बोलते हैं कि रात को मारते हैं स्टाकी और सवेरे उठते हैं, पता ही नहीं है कि बिजली रात को है या नहीं है।
तो बिल्लू जी चलो शराब की बात तो हुई, आपका भी मीटर डिजिटल लग गया ये प्रीपेड बिल?
मीटर डिजिटल मी किश निं पता।
रातीं सटाकी लगदी ऐ, सवेरे नींदर खु'लदी ऐ। डिजिटल कदूं आए दा मिगी निं पता जी, मिगी निं पता जे। एह् साढ़ी इ'यो बिजली ऐ, इ'यो बिजली ऐ।
ठीक, ठीक है बिल्लू शराबी, मैं आपको बताऊं कि स्मार्ट सिटी के नाम पर ना एक स्मार्ट मीटर हो गए हैं, महंगाई भी बड़ी स्मार्ट हो गई है, ये सिर्फ नाम दे दिया गया है स्मार्ट। अब मुझे बताइए कि जो पहले मीटर लगे थे हमारे वो क्या स्मार्ट नहीं थे? ये ज़्यादा स्मार्ट है, इनको ऐनक शैनक पहनाई है आपने। मेरे को बताइए कि आपको ये इनको नहला के लाए हो आप इन मीटरों को। लेकिन मैं बताऊं स्मार्ट जो है वो बिल बड़े स्मार्ट हो गए हैं। आम आदमी के लिए बिल देना बड़ा मुश्किल है। बिल देंगे Jammu Kashmir वाले जो हैं, ये नहीं कि बिल नहीं देंगे, बिल देना चाहते हैं, लेकिन ये स्मार्ट बिल जो है ना छः छः हज़ार आठ आठ हज़ार, ये आम जनता जो Jammu Kashmir की है वो इतनी अमीर नहीं है कि वो बिल दें। बाकी नशे में इतने डूब चुके हैं, इनको पता ही नहीं है कि लाइट है, बिल, बिल कितना आ रहा है।
बिल्लू जी, तो जनता जहाँ पर डिजिटल मीटरों से परेशान है, भट्ट साहब भी परेशान है, लेकिन बिल्लू शराबी जी की अपनी कहानी है। ये शराब के रेट की वजह से जो है परेशान है। और इनके जो शराब के रेट जो, वो भी मैंने एक स्टोरी की थी दो दिन पहले, दुकानदार जो है महंगे दामों पर जो है शराब बेच रही है, एक्साइज वाले पता नहीं क्या कर रहे हैं। बिल्लू जी कुछ आप बोलोगे एक्साइज डिपार्टमेंट को, क्योंकि मैं वैसे तो शराब होनी नहीं चाहिए, लेकिन अब आपको कौन समझाए, आप समझने वाले हैं।
महंगी हो गई है,
जी में इन्ना आखना चाह्न्नां, रेट घट्ट करो। जेह्ड़ा रेट ऐ ओह्दे रेट च सानूं शराब दी बोतल फड़ाओ। बद्ध रेट च कैह्ली दिंदे ओ यार? हैं, पैसे बड़ी मुश्कल आंदे न भ्रावा। एह् साढ़ी सटाकी ऐ, एह् निं लग्गी ना ते नींदर निं आंदी ऐ।
शराबी की बददुआ लगेगी, ये बोलना चाहते हैं कि शराबी की बददुआ लगेगी। यही तो कोहली साहब हमारा दुर्भाग्य है कि हमारा जो युवा है किस ओर जा रहा है। शराब की जगह जगह दुकानें खोल दी हैं, अब क्या करें। ऊपर से ये जो स्मार्ट मीटर है ना इतनी ऊपर चढ़ा दिए हैं, डर लगता है बिल भी जब अपना वो यूनिट चेक करने जाता हूँ कि करंट ना पड़ जाए, कहीं चिपक ना जाऊँ। और मैं आपको बताऊँ कोहली साहब, बिल आ रहा है डबल डबल, और उसके बाद जो वोल्टेज है वो आ रही है थोड़ी थोड़ी, वोल्टेज इतनी कम है कोहली साहब। और गर्मियाँ जब से शुरू हुई है ना, मैं बोलता हूँ ये गर्मियाँ नहीं, ये दिवाली है। ट्रांसफार्मर तो ऐसे फटते हैं ठा ठा, मतलब आपने भी दिखाई है कवरेज कितनी बारी, पर ये दिवाली का मौसम आ गया है भैया, ये जो दिवाली है। और वोल्टेज गर्मी इतनी कम। अब मैं, मैं तो आपको बोलता हूँ ये स्मार्ट मीटर जब से लगाए हैं, आपने वादा ये भी किया था कि बिजली 24 घंटे होगी। मामी की कसम 24 घंटे तो छोड़ो, 2-3 घंटे, कुछ ऐसी भी जगहें हैं जहां पर 2-3 घंटे पूरे दिन में आती है और उनके उधर भी स्मार्ट मीटर लगे हुए हैं। तो स्मार्ट प्रीपेड मीटर जो है अभी Jammu Kashmir की जनता इस हालात में नहीं है कि इतने स्मार्ट हो जाएं। तो आप हम यही डिमांड करेंगे कि जो बिल हैं जैसे पहले आ रहे थे, और गरीब लोगों की सुनवाई होनी चाहिए, गरीब लोगों की।
बिल्कुल, ये भट्ट साहब और बिल्लू शराबी जी हैं। और अगर बात करें तो लगातार जो भी इशूज़ से पब्लिक जूझ रही होती है, सैम्स प्रोडक्शन की टीम जो है उनके साथ इनके जो स, स, साथी हैं जिनका नाम ऋषभ जी हैं, जो बड़े ही एक टैलेंटेड आर्टिस्ट हैं, इनकी जो पूरी टीम है उनकी तरफ से हमेशा पब्लिक के लिए वीडियोस बनाई जाती है और हम कोशिश करते हैं। ये वीडियो खास करके प्रीपेड मीटर्स को लेकर है, जो लोग इस समय त्राही त्राही कर रहे हैं। और मैं इस वीडियो से कह दूं, हम शराब नशीले पदार्थ को किसी को प्रोत्साहन नहीं देते। इनके हाथ में वैसे कोल्ड ड्रिंक है, ये कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं और <laughs> और ये भी यही बात करते हैं कि नशे से दूर रहिए, लेकिन ये एक वीडियो के माध्यम से हम बता रहे हैं कि शराबी बढ़ते जा रहे हैं, शराब की दुकानें बढ़ने से उस पर नकेल होनी चाहिए।
Thumbs up,
तो संयम, क्या आपका जो आज का मैसेज है, क्योंकि हमारे पास अपने प्रोजेक्ट्स हैं, पावर प्रोजेक्ट्स, और वो होते हुए भी हम लोग जो हैं प्रीपेड मीटर्स, और अभी इंडिया में कहीं पे भी नहीं है, और पहला एक्सपेरिमेंट जम्मू के साथ ही हो रहा है।
बिल्कुल, बिल्कुल, मेरा पहला एक्सपेरिमेंट जम्मू के साथ ही हो रहा है। जम्मू में स्मार्ट मीटर्स जो है, यहाँ पे Jammu Kashmir के साथ हम हमेशा से बोल रहे हैं कि लेबोरेटरी जो है उसको Jammu Kashmir को बना दिया है। कोई भी एक्सपेरिमेंट करना है सबसे पहले Jammu Kashmir के ऊपर, जम्मू की जनता, गरीब जनता, मासूम जनता के ऊपर। और मैं बता रहा हूँ कि सर कि हमारे यहाँ पे Jammu Kashmir में इतने अच्छे पावर प्रोजेक्ट्स हैं, उल्टा हम बाहर के राज्य, हमारी जो बिजली है बाहर के राज्यों को जा रही है, इतनी बिजली हमारा Jammu Kashmir प्रोड्यूस करता है। हमारे सलाल और उरी हाइड्रल प्रोजेक्ट्स जो कि बाहर दे दिए हैं। तो मैं यही बोल रहा हूँ कि हमारे बिजली हमारी है इतनी, हमारा हमारा Jammu Kashmir इतनी बिजली प्रोड्यूस कर रहा है कि यहाँ पे लोगों को कितनी यूनिट मुफ्त भी बिजली मिल सकती है, लेकिन इतना बिल आ रहा है वो भी गरीब जनता को। तो हमारी JK media के माध्यम से यही डिमांड रहेगी कि बिजली के जो बिल हैं, जो स्मार्ट मीटर, प्रीपेड मीटर लग रहे हैं, ये कम से कम गरीब जनता के ऊपर ना लगें। और आप देख सकते हैं कि जो बिल नहीं पे कर पा रहे उनकी फटाफट बिजली ये काट देते हैं। अभी गरीब हमारे मोहल्ले के आगे ही एक गरीब औरत है, बेचारी अकेली रहती है और उसका कहीं एक लाख रुपया बिल आ गया और वो बीमार है, उसके घर की बिजली काट कर कोई चला गया है। हमने भी बहुत बार आवाज़ उठाई लेकिन उसकी कोई सुनवाई नहीं हो रही। और JK media के माध्यम से मैं चाहूँगा कि आज आप जाएँ वहाँ पर, उसकी भी सुनवाई करें। और दूसरी बात सर ये है कि Jammu Kashmir के पास इतनी इतने पावर प्रोजेक्ट्स हैं, इतनी बिजली है कि हम बाहर के राज्यों को भी दे रहे हैं, तो हमारे यहाँ के लोगों को बिजली मिलनी चाहिए और कम रेट्स पर मिलनी चाहिए। और गरीब लोगों और सरकारी कोठियों में और बड़े बड़े जो बिल्डिंग्स हैं उनके सुनने में आया है कि किराए माफ़ भी हो रहे हैं, तो लेकिन गरीब जनता के किराए माफ़ नहीं हो रहे, तो सिर्फ पैसा इकट्ठा किया जा रहा है और गरीबों की कोई सुनवाई नहीं।
किराए माफ़ हो रहे हैं।
तो मैं यही आपके माध्यम से बोलना चाहूँगा।
बिल्कुल, ऋषभ भी हैं। ऋषभ, आप बड़ा अच्छा रोल करते हैं। वैसे मैं अपनी वीडियो में कहता हूँ हम इस चीज़ को बिल्कुल प्रोत्साहन नहीं करते और हम कहते हैं कि लोग इससे दूर रहें। आप क्या संदेश देंगे?
अ, मैं ये संदेश देना चाहता हूँ कि स्मार्ट मीटर के अ, स्मार्ट मीटर से ना लोगों को ठगा जा रहा है। अगर दो हज़ार का बिल है तो चार हज़ार का उनके घर में बिल आ रहा है और वो देंगे कहाँ से, क्योंकि पूरी दिहाड़ी में वो सिर्फ पाँच छः सौ रुपये मतलब कमाते हैं, वो चार हज़ार का बिल कहाँ से देंगे। और ये जहाँ मेरा घर है वहाँ स्मार्ट मीटर लगे, और जब स्मार्ट मीटर लगे छः छः घंटे इन्होंने लाइट ले ली।
उसके, उसके दौरान इन स्मार्ट मीटर के कारण हमारा एसी का कंप्रेसर जल गया, इनकी लापरवाही के कारण, क्योंकि उन्होंने कोई वायर टाइट नहीं की थी, जिसके, जिसके कारण मतलब हमें पे करना पड़ा, हमें ठीक करना पड़ा। अब बिजली डिपार्टमेंट से कोई आएगा नहीं या अपने, अपने जेब से पैसा देगा नहीं कि आपका एसी का कंप्रेसर जल गया, ये हमारी लापरवाही के कारण। तो मैं यही चाहता हूँ को जनता को आप इस तरह से बेवकूफ़ मत बनाओ, मदद करो। जहाँ पे मदद की ज़रूरत है वहाँ पे मदद करो। बस मैं यही कहना चाहता हूँ आपके माध्यम से।
बिल्कुल, ये सैम्स प्रोडक्शन की तरफ से प्रीपेड मीटर्स को लेकर एक स्पेशल वीडियो है। आप, आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। और मैं धन्यवाद करूंगा सैम्स प्रोडक्शन का कि हमेशा सोशल इश्यूज़ के ऊपर बात करते हैं। ठीक है, बाकी चीज़ें तो हैं, लेकिन इन चीज़ों से आम जनता बड़ी ज़्यादा प्रभावित होती है, इसलिए हम इन इश्यूज़ को उभारते हैं। और मेरी बिजली डिपार्टमेंट से भी अपील है कि अभी ज़रूरत नहीं है प्रीपेड मीटर्स की, और शुरुआत जम्मू से ही क्यों, बाकी और जगहें भी हैं, पहले वहाँ से शुरुआत करें। हर चीज़ जम्मू के अंदर ही लागू करना अच्छा नहीं है। तो आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी आप इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और सैम्स प्रोडक्शन की टीम को फॉलो करना ना भूलें। यूट्यूब के ऊपर Sam's production, Sam's funny videos को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि आपको और भी अच्छी वीडियोस मिलती रहें। और हम इसी तरह के इश्यूज़ उठाते रहेंगे। अगर आप भी चाहते हैं कोई और भी पब्लिक इश्यूज़ हम उठाएं, आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। धन्यवाद। सैम्स प्रोडक्शन का भी मैं धन्यवाद करता हूँ। राम राम।